सरकार के निर्देशानुसार आपके क्षेत्र में इंटरनेट सेवाएं अगली सूचना आने तक बंद कर दी गई हैं। As per government instructions, internet services have been stopped in your area till further notice. ये ऐसी आवाज़ में आप नहीं सुनते हैं, लेकिन आपके फ़ोन पे मैसेज आता है। पिछले एक डेढ़ साल में हमारा इस मैसेज से एक से ज़्यादा बार वास्ता पड़ चुका है। किसी प्रकार के संकट या उसके होने की आशंका के चलते सरकार इंटरनेट सेवाओं को अस्थायी रूप से बंद कर दे रही है, या कम से कम वो कहती तो यही है कि उनकी मंशा ही है। 2019 में अयोध्या भूमि विवाद का फैसला आने के वक्त कई जगह इंटरनेट बंद किया गया, बहाना एहतियात का। एंटी सीएए प्रोटेस्ट के दौरान भी सरकार ने कई शहरों में इंटरनेट बंद किया, कहा भ्रम और अफवाह फैलने से रोकना चाहते हैं। अनुच्छेद 370 के निष्प्रभावी होने के बाद जम्मू कश्मीर में लंबे समय तक इंटरनेट बंद रहा, वहां ये अभी भी सेवा पूरी तरह रिस्टोर नहीं हुई है। सोचिए, एक दिन बिना हाई स्पीड इंटरनेट बंद होने पर लोग इंटरनेट कंपनीज में फोन लगा के गालियां तक देना शुरू कर देते हैं। कश्मीर में कैसे लोग अपना गुजारा कर रहे होंगे। खैर, कुछ इलाकों में वहां अभी भी वर्चुअल कर्फ्यू लगा हुआ है। फिर गणतंत्र दिवस की मिसाल है। अब यह हुआ कि दिल्ली में आयोजित किसान रैली में हिंसा हुई तो राजधानी और उससे सटे कई इलाकों में इंटरनेट सेवा बंद करने का फैसला लिया गया या उसकी स्पीड को ऑल्टर किया गया, कम किया गया। इस वीडियो में हम उस कानून के बारे में जानेंगे जो सरकार को ये शक्ति देता है कि वो ज़रूरत पड़ने पर इंटरनेट या संचार सेवाएं बंद कर दे। पहले इतिहास की क्लास। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भले ही अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाई पूरी तरह, लेकिन इसने अंग्रेज सरकार को बुरी तरह हिला दिया था। अब उसकी कोशिश थी कि दोबारा ऐसी क्रांति न भड़क पाए, इसलिए उसने प्रेस की स्वतंत्रता पर लगाम लगाने का काम शुरू किया। इसके लिए अठारह सौ सत्तावन में तत्काल प्रभाव से लाया गया गैगिंग एक्ट, इसके मुताबिक कोई भी अखबार निकलने से पहले सरकार से अनुमति व लाइसेंस लेना अनिवार्य हो गया। कहा गया कि कोई भी अखबार भड़काऊ लेख या सरकार विरोधी बातें नहीं लिखेगा। भड़काऊ या सरकार विरोधी, कितना सुना सुना लगता है। फिर 1870 के बाद अंग्रेज सरकार ने अपना फोकस क्षेत्रीय प्रेस को नियंत्रित करने पर शिफ्ट कर दिया। उस समय अंग्रेजी भाषा की मी, का Media थोड़ा कम था, लोग भी अपनी क्षेत्रीय भाषाओं में लिखा हुआ पढ़कर उससे ज्यादा जुड़ाव महसूस करते थे, वर्नाकुलर लैंग्वेजेस। इसीलिए वर्नाकुलर Media पर पाबंदी लगाने के लिए आया vernacular press act. The Indian Express अखबार में से जुड़ा एक दिलचस्प किस्सा भी है। आनंद बाजार पत्रिका उस समय का बड़ा Media समूह था, आज भी है। ब्रिटिश सरकार सर एशले, ब्रिटिश अधिकारी सर एशले ईडन एक बार आनंद बाजार पत्रिका के संपादक शिशिर कुमार घोष से मिलने पहुंचे। कहा कि अखबार के एडिटोरियल कंटेंट पर अंतिम निर्णय ब्रिटिश सरकार को दिया जाए। संपादक शिशिर कुमार ने वही किया जो उनको करना चाहिए था, उन्होंने साफ इनकार किया। बाद में मार्च अठारह सौ अठहत्तर में ब्रिटिश सरकार कानून ले आई जिसका नाम था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। अच्छा, मैं पहले नाम बोल गया था, अब लाई। इसके जरिए क्षेत्रीय Media पर कड़े प्रतिबंध लगाए गए। उनका लिखा हर कंटेंट, हर अखबार अब ब्रिटिश सरकार की नजर में था, सारी खबरें। अब आते हैं Indian Telegraph Act 1885 पे, जो अभी समस्या की जड़ है। 1885 यानी कि अठारह सौ पचासी में अंग्रेज सरकार गैगिंग एक्ट और वर्नाकुलर एक्ट से भी एक कदम आगे चली गई। अब नया कानून लाया गया Indian Telegraph Act, जिसका जिक्र हमने कर लिया, दो बार नाम भी ले लिया। हमने जिस सवाल के साथ इस रिपोर्ट की शुरुआत की थी उसका जवाब यही कानून है। Indian Telegraph Act 1885 कुछ संशोधनों के साथ आज भी इस देश में लागू है। इंटरनेट या अन्य संचार सेवाएं इसी कानून के तहत बंद की जाती हैं। Indian Telegraph Act के तहत केंद्र या राज्य सरकार को आपातकाल या लोक सुरक्षा के लिए फोन कॉल्स को प्रतिबंधित करने, उसे टैप करने तथा निगरानी करने का अधिकार प्राप्त है। एक्ट के नियम 419 और 419 ए में इसका जिक्र है। पब्लिक इमरजेंसीज में भी किया जाता है। सेवाएं प्रतिबंधित या बंद करने का अधिकार Indian Telegraph Act के भाग दो में सरकार के विशेषाधिकारों का उल्लेख जहां होता है वहां है। इसमें कहा गया कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार या इनसे संबंधित अधिकारी किसी व्यक्ति, व्यक्तियों के समूह के भेजे संदेशों को इंटरसेप्ट कर सकता है, उसे रोक के पढ़ सकता है, मैसेज सेवा को बाधित कर सकता है। ऐसा इन परिस्थितियों में किया जा सकता है। कौन-कौन सी? किसी लोक आपात की स्थिति होने पर, यानी कि पब्लिक इमरजेंसी, लोक सुरक्षा का हित मालूम होने पर, देश की संप्रभुता और अखंडता के लिए जरूरी होने पर, दूसरे देशों से मैत्रीपूर्ण संबंधों या लोक स्वास्थ्य के, लोक व्यवस्था के, माफ कीजिएगा, के हित में या किसी अपराध को रोके जाने के लिए। इस संबंध में एक और क्लासिफिकेशन है। सरकारी एजेंसियों को यह अधिकार है कि वे गृह मंत्रालय से परमिशन लेकर किसी व्यक्ति, संस्था या फलां जगह की कम्युनिकेशन सर्विसेज को टैप कर सकती हैं या प्रतिबंधित कर सकती हैं। वहीं वित्त मंत्रालय और CBI, central bureau of investigation, इस एजेंसी को बाद में यह अधिकार भी दिया गया कि वो सुरक्षा या जरूरी कार्रवाई की वजह से गृह मंत्रालय की परमिशन लिए बिना भी बहत्तर घंटों तक ऐसा कर सकती है। मतलब एक फौरी आदेश आ जाएगा, वो बहत्तर घंटे तक लागू रह सकता है, उसके बाद फिर आपको मिनिस्ट्री से परमिशन चाहिए। ये जानकारी आपके लिए जुटाई है हमारे साथी अभिषेक ने। एक चीज़ इसमें हम भी जोड़ देते हैं अपनी तरफ से, कोई भी अथॉरिटेटिव सरकार सबसे पहले सूचना पर नियंत्रण करने की कोशिश करती है। अंग्रेज लोकतंत्र पनपने नहीं देना चाहते थे, इसलिए खबरों पर, सूचनाओं पर नियंत्रण किया। वहां रूस में पुतिन लोकतंत्र पनपा हुआ है, उसको वापस रोल बैक करना चाह रहे हैं, इसलिए वही उसी राह पे जा रहे हैं। अभी आपकी जिम्मेदारी है कि लोकतंत्र की सेहत बनी रहे, इसीलिए आप इस तरह के कदम उठाएं, इस तरह की स्वस्थ आलोचनाएं करें, ताकि सूचनाओं का प्रसार जैसा था वैसा चलता रहे, उस पर किसी तरह की गैर ज़रूरी रोक ना लगे जो बिल्कुल ज़रूरी ना हो और जिससे अपारदर्शिता बढ़ती हो, किसी के हाथ मजबूत होते हों। देखते रहिए The Lallantop, अपने और अपने लोकतंत्र के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है अमितेश ने और मैं जो बोल रहा हूं उसका नाम है निखिल, लिखने वाले का नाम आपको हमने बता दिया है अभिषेक। Thank you.
आपको सेहतमंद बनाने, हेल्थ की दुनिया के सब हाल बताने, आपको आपकी बॉडी के और करीब लाने, एक्सपर्ट्स के जरिए आपकी अवेयरनेस चमकाने, तंदुरुस्त रहना होगा नई लत। देखिए The Lallantop पर सेहत, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे।